Pitch Factor Pitch Factor Pitch Factor basically English term Hindi term आपको देखने को मिलती exam के अंदर English की Hindi देखने को मिलेगी Pitch Factor जो है English में एक नाम और होता है Coil Spawn Factor Coil Spawn Factor तो वहां से आपको इसकी Hindi मिल जाएगी Spawn मतलब समझते है Spawn मतलब विस्तार होता है तो इसे हम विस्तार गुणांक भी बोल सकते हैं क्या बोल सकते हम इसको विस्तार गुणांक भी बोल सकते हैं Pitch Factor या फिर इसको हम कहते हैं आपके Coil Spawn Factor This is Coil Spawn Factor Coil Spawn Factor लिए हिंदी के अगर नाम की बात पर हो तो हिंदी के नाम हम क्या बोल सकते हैं हम क्या सकते हैं आपके कुंडली विस्तार गुनांक कुंडली यह तो कुईल मतलब तो कुंडली हो गया और विस्तार विस्तार गुनांक विस्तार गुनांक या फिर हम इसको बोलते हैं आपके जीवा गुनांक जीवा, गुणांग, ठीक है, तो अगर आपको हिंदी में वहाँ देखने को मिलता है, निमी लेंग्विज में तो ये सब देखने को मिल जाएगा, तो आपके पास क्या हो गया, Pitch Factor, मुझे लगता है, Pitch Factor कल में आपके साथ डिस्कस कर चुका था, हलका फुलका तो, आपक को पिछ का मतलब समझ में आ गया bit precisely क्या होता है फिच बसके लिए आप편 को किस स्लॉट से निकालोगे यह पिछ पो रिप्रेजेंट करता है पिछ मतलब कोईल का टपा कहाँ Slot कोईल का टपा यह आपके क्या हो pitch factor होगा तो अभी आपने क्या किया था कि एक तो होता है pole pitch और एक होता है winding pitch pole pitch basically adjacent pole का formation कितने slot पर बनेगा ये आपको pole pitch बताता है लेकिन क्या आप coil को उसी हिसाब से डाल रहे हो जिस हिसाब से pole pitch आया है अगर डाल रहे हो तो फिर आपके पास क्या है pole pitch और coil pitch या फिर winding pitch का मान जो है वो एक जैसा आने वाला है हम क्या बात करें थे pitch factor और आपके पास क्या है कुंडली विस्तार गुनांग जीवा गुनांग तो मैंने आप से क्या कहा था कि winding pitch और आपके pole pitch का अनुपाद pitch factor कहलाता है यह मेरी आपके साथ डिस्कस हो गई थी तो चलो लिख देते हैं यहाँ पर फटाफट winding pitch winding pitch तथा pole pitch pole pitch का अनुपाद अनुपाद pitch factor pitch factor कहलाता है pitch factor कहलाता कहलाता है और इसे double quotation में बंद कर दो बहुत प्यारी सी तोटी सी definition है ती न यह अच्छा या करके हम एक definition और लिख लेते हैं आपने कहा हाँ कि या यह depend करता है winding और आपके pole pitch पर तो आप देखना इसका मतलब क्या हुआ मेरी जो winding pitch होगी उसको आप वेरी कर सकते हो यह सुधारण के तौर पर हम एक example लेते है suppose माल लो 36 आपके पास क्या है slot है 36 आपके पास slot मतलब आपके खाचे आपके पास है पर आपसे किसी ने कहा कि यह हमें जो है 4 pole बनाने है हमें 4 pole बनाने है इन 36 slots के आपके around तो आप इन दो आकडों से निकालोगे slot पर pole निकालने की कोशिश करोगे बड़ा असान है slot में pole का भाग लगा दो तो 36 बटा आपके पास 4 बराबर कितना हो जाएगा 9 इसका मतलब 9 खाचे आए इसका मतलब क्या आगए 9 खाचे आए इसका मतलब समझने की कोशिश करना इसका मतलब यह है कि पहला आपके coil पहली slot में होगा और फिर उसके बाद वो 9 खाचों के span के साथ 10 खाचे में जाएगा यह है इसका मतलब जो इसकी theory बोल रही है लेकिन आप बोल रहों कि pole pitch होगा ना हमारा winding हम generally winding क्या करते ह錢 full pitch winding नहीं करते हैं हम short pitch winding करते है अब short pitch by one slot अगर मैं short pitch by one slot करता हूँ तो हो सकता है मैं पहले slot से फिर नवे से تार निकाल दूँ और अगर माल लो मैं कहता हूँ short pitch by two slot तो short pitch by two slot में मैं आपके पास क्या है First 2 आपके क्या है Eight से ही निकाल दूं ऐसा कर दूं तो आप देखना आपको निकालना काहा से था आपको दसवे खांचे में से तार निकालना था आपने निकालने की कोशिश कहा कहा से की अगर मालो वहाँ आया short pitch by one slot तो आपने निकाला 1, 2, 9 अगर वहां लिखा आता है कि short pitch by आपके पास क्या है two slot तो आपने 1, 2, 8 निकाला कई बार आपको दे देता है वो कि यह खातार जो निकला हुआ है न यह 1, 2, 8 निकला हुआ है 1, 2, 8 निकला हुआ है तो अभी स्पान कितने का होगया आपे साथ खांचो का हो गया इसका मतलब क्या है short pitch winding में induced EMF और full pitch winding में induced EMF का जो अनुपात है वो क्या कहलाता है आपका pitch factor कहलाता है हम क्या कहा सकते कि generated EMF in short pitch winding और generated EMF in full pitch winding is known as आपके pitch factor क्या बोलेंगे हम पिछ फेक्टर, तभी को राम-राम हाँ, चाए अभी नहीं मिली, आज मैडम ने चाए जो है विरको पहले ही पिला दी, चाए पिने के चक्कर में तो लेट हो गया में आपके तो पांच मिनिट का जो गेप आया आपके ट्रेन में वो पांच मिनिट का गेप था, उस स्टार्टिंग में चाए पिने का, अगर उसको यहाँ पीता तो शायद वही टाय में के रूपता, तो चलो खेर, आप भी चाहे लो, और हम आगे बढ़ते हैं, तो यह definition आपको समझ में आगया होगा कि मैं क्या बाते कर रहा हूं आपके साथ, एक आपको मैंने definition देना है, और वो क्या है, कि शॉर्ट पिच वेंडिंग में आपके उत्पादित विद्धुत वाहत बल और फुल पिच वेंडिंग में उत्पादित विद्धुत वाहत बल का अनुपाद जो है वो पिच फेक्टर कहलाता है बहुत नॉर्मल सी बात है तो क्या बोल सकते हम शॉर्ट पिच वेंडिंग मे Short Pitch Short Pitch Vending Vending में Uttpadit Uttpadit Viddhut Viddhut Vahak Bal Viddhut Vahak Bal Tathah Full Pitch Vending में Tathah Full Pitch Vending Vending में Uttpadit Uttpadit Viddhut Vahak Bal Viddhut Vahak Bal Ka Anupat Ka Anupat Ka Anupat क्या कहलाता के जीवा गुणांक या फिर आपके विस्तार गुणांक कहलाता है जीवा गुणांक गुणांक स्लैश विस्तार गुणांक क्यांक कहलाता है मतलब आप देखना जिसको आपको Pitch Factor पता है और उसके जीवा फेक्टर का option देते है तो पता है वो बचा जादत है अगर उसको नहीं पता है तो गलती करके आता है आपको Pitch Factor आपको बताई रखा है एक इसके में कोईल इसपान फेक्टर भी बोलते हैं इपको बता रखा है यह दो definition आपके पास आ चुकी है, चलो, इसके बाद हम आगे कुछ देखते हैं, यहाँ पर, यहाँ तक clear है बाते आपको, चलो, अब देखना, आगे देखते हैं अपन, यहाँ पर kp, kp, या फिर यह kc दिखनेगा, kp, या फिर आपको kc दिखेगा, kc, तो kp, pitch factor, और आपके पास kc, coil span factor, तो उसे घखराने वाली बात नहीं है, अलग-अलग किताबों में अलग-अलग notation है, क्या नखना, हमारे पेट में दर्द नहीं होना चीए, एक किताब से दूसरी किताब तक जाते समय, दूसरी किताब में जो content मिलता है, यह नहीं कि या आप आपके analytical study करते हो, आप जब दो या दो से अधिक किताबों के बीच में विवेचना करते हो, तो इस तरीके के मदभेत बोल-चाल में लिखने में, समझाने में फरक आ सकता है, वो सब चीजे आपके समझ के अंतरगती आने चीए, क्या रहा है, यह यह चीजे भी होती है तो क्या है, मैंने सबसे पहले लिखा, मैंने winding pitch, और यह आपके पास क्या है, pole pitch, winding pitch और pole pitch का ratio जो है, वो क्या कहलाता है, pitch factor कहलाता है, एक तो formula यह हो गया, दूसरा हम क्या दे सकते हैं, कि KP या KC के respect में, अगर आपको दूसरा formula मिलता है देखने को, मतलब आप देखो, चार option में अगर यह आगया, तो पक्का मेरा student tick लगागर आएगा ही आएगा, लेकिन अगर चार option में यह नहीं छपा, या उसने कुछ और option को चुना, तो फिर क्या लिखावाएगा, generated EMF in short, आपके पास क्या ह होगा, generated, generated EMF, generated EMF in short pitch, short pitch, ठीक है, यह आपके पास winding, और यहाँ पर हम क्या करने वाले हैं, generated, generated EMF in full pitch winding, full pitch, यह आपके पास क्या है, winding, इसका ratio जो है, वो क्या कहलाता है, आपका, pitch factor कहलाता है, हाना, pitch factor आप कहलाता है, clear यह बात, अच्छा, आप देखो यार, यहाँ से हम और देखते हैं, इस जगे से, यह चीज़ क्लियर हो जाने चाहिए, अब formula आपके पास आगया, दो, जो definition से आया है, हाना, एक formula और याद रख लेना, K P और K C, K P और K C is equal to cos alpha by 2, क्यों हो जाएगा क्यों हो जाएगा, यहाँ पर alpha जो है, वो निकालना आपको आना चाहिए, एलफा जो है वो आपको निकालना अच्छी, तो एलफा जो होता है, वो होता है 180 degree और ये आपके पास slot पर, 180 degree divided by आपके slot पर pole, ये पता है, alpha basically है क्या, एलफा जो है, वो आपके दो, मतलब आपके पास लगाता राने वाले जो slots है, उसमें उत्पन होने वाले EMF के बीच में कलांतर है, या यूँ गह सकते हैं हम, कि दो adjacent आपके pole के बीच, electrical displacement जो है, वो alpha को निरूपित करता है, अभी alpha समझ में आ गया, ये आपको समझ में आ गया alpha का मतलब समझ में आ गया, देखो alpha का मतलब लड़का क्या समझता है, आप देखना, यहाँ पर जो है, मेरे पास इस तरीके के slots बने हुए है, इस तरीके के slots बने हुए है, एक slot यहाँ पर भी है, इस तरीके का, ये और ये, अच्छा, 90 degree का कॉन नजर आ रहा है कि नहीं आ अच्छा, यही alpha है, अच्छा दूरूस, दुबारा देखता हूँ, यहाँ पर आपके पास जो है, इस जगे पर हम बात करते हैं, यह जो है, क्या 180 degree है, हाँ, इस कोन को बोलते है, mechanical angle, इसको क्या बोलते है, mechanical angle, जो तुम समझते हो न, इसका मतलब 90 degree है, और इसका मतलब 180 degree है this is the mechanical angle, एक angle होता है, electrical angle, electrical angle का मतलब समझना, जिसी की माल लो, मैं आपसे कह रहा हूँ, कल मैंने एक example लिया था, 12 slot का, लिया था 12 slot का, यहाँ पर अगर मैं बात करता हूँ, 12 slot मैंने आपके पास लिया, यह 12 slot का example लिया, और यहाँ पर मैं 4 pole का formation कर रहा था, तो यह आपके प पास तीन slot, तो तीन slot जो आपके पास आया है, slot per pole, यह basically 180 degree का displacement रिप्रेजेंट करता है, तो आप बताओ, तीन आपके पास slot, क्या ऐसे आगय होंगे क्या, ऐसे आगय होंगे क्या, आप दिखना, इस आपके पास क्या है, यहाँ रखी हुई कोईल, और यहाँ रखी हुई को इन दोनों कोईल में induced EMF आपस में कितने कोणी विस्थापन पर होंगे, तीके, यह जो है, एंगल रिप्रेजेंट करता है, अलफा को, अभी मुझे लगता है, अलफा आपको समझ में आ रहा होगा, कि अलफा इस क्या हो है, अलफा की value basically क्या है, आप देखना, suppose मालो मैं इस तीसरा, और यह आपके पास क्या है, चोथा, ठीके न, और यह total आपके पास क्या है, आपके resultant है, ठीके, तो आप बताओ, इस से इसके बीच में कोण देखू, तो यह कोण आ रहा है कि नहीं आ रहा है, अच्छा, वैसे इसको पैदा इधर होना चाहिए है, लेकि इधर हो आ रहा, तो आप बताओ, यह कोण यह विस्थापन बार-बार क्यों आ रहा है, यह कोण यह विस्थापन उन कुंडलियों की position change होने के कारण आ रहा है, हम इसके बाद distribution factor क्यों पढ़ेंगे, distribution factor पढ़ेंगे इसलिए, तो कि जब आपने coil को, coil को आपने concentric थोड़ी लगाया है, इदर, फिर थोड़ा इदर, फिर थोड़ा इदर, फिर थोड़ा इदर, फिर थोड़ा इदर, ऐसे पूरे around करके खुमाया है, तो आपकी जो coil है, वो distributed है, और अगर वो distributed है, तो फिर उसका distribution factor क्या होगा, ठीकिना, तो यहाँ पर हमारे पास alpha जो है, वो किनी दो adjacent slot के ब बनने वाला कोण है, electrical angle है, ठीकिना, तो यह आपके पास क्या हो गया, alpha हो गया, अब दिखना, इसके अंदर हम कुछ case पढ़ते हैं, कुछ conditions पढ़ते हैं, case first पढ़ते हैं, case first, यह आपके पास क्या है, case first, पहला case आप से पूछता है, क्या है, कि अगर pitch factor का मान एक होगा न, तो क्या होगा, यदि pitch factor का मान एक से जादा होगा न, तो क्या होगा, यदि pitch factor की value एक से कम होगी, तो क्या होगी, पिर उसके बाद option देता है, ऐसा ऐसा होगा, और आपके पास वो question इस तरीके का बनता है, तो अभी मैं पहला case ले रहा हूँ, case first, कि यदी pitch factor, यदि pitch, pitch factor, kp is equal to one, यह मेरी यह condition है, kp is equal to one हो, तो, अगर ऐसा हो, तो क्या होगा, अच्छा ही बात हो, kp क्या होता है, बुले winding pitch और pole pitch का अनुपात, pitch factor कहलाता है, दुबारा बोल रहा हूँ, winding pitch और pole pitch का अनुपात, जो है, वो pitch factor कहलाता है, तो इसका मतलब क्या हुआ, winding pitch, winding pitch, और यह मेरे पास क्या आ रहा है, pole pitch, pole pitch, और यह किसके बराबर, एक के बराबर है, kp basically यह है, आप पढ़कर आए हो, और यह किसके बराबर है, एक के बराबर है, तो लो, इसको इससे गुणा कर देते हैं, तो आपके पास क्या हो जाएगा, winding pitch, बराबर, pole pitch, winding pitch बराबर आपके पास क्या हो जाएगा pole pitch अगर pitch factor की value एक है तो winding pitch pole pitch के बराबर होता है और इस प्रकार की winding को हम full pitch winding कहते हैं इस winding को हम क्या कहेंगे full pitch winding दुवारा बोल रहाओ यदि pitch factor का मान एक के बराबर हो तो winding pitch का मान pole pitch के बराबर होता है और इस winding को full pitch winding कहते हैं तो हम क्या बोलेंगे इस winding को इस winding को winding को full pitch winding full pitch winding कहते हैं इस winding को full pitch winding कहते हैं अभी तो फिलाल इस subject को focus करो यह subject अगर आप अच्छा कर लोगे न तो बहुत अच्छा हो जाएगा चलो अभी आप देखो यहाँ पर आपको पता लग गया कि इसे क्या कहते हैं full pitch winding अब देना question कैसे बनते हैं यहाँ से question मना रहा हूँ कि full pitch winding के लिए pitch factor का value क्या होता है एक यह पहला question गया एक ही जगे से question बनाने के तरीके देखना full pitch winding के संदर्ब में निम्न में से कौन सा कतन सत्य है तो कतन winding pitch का मान pole pitch के समान होता है यह सही कतन है या फिर क्या करेगा तीसरा question एक ऐसा बनाएगा कि एक question में winding pitch pole pitch के बराबर है आपके हिसाब से winding कोंसे ठीक है घुमाया है बस और कुछ नहीं किया तो अगर आप यह इसके बराबर है तो हमारे इसाब से winding जो है वो फुल-pitch winding है clear बात यहां तक चलो यह आपके पास पहला पहला case था और पहले case के बाद इसके उपर कुछ है क्या अपन खाली है तो अभी अपन बात करते है case second पर तो आप देखो case second पढ़ते है और case second क्या है कि यदी kp is greater than one kp is greater than one तो अगर pitch factor का मान एक से जाधा हो तो क्या होगा अभी देखो pitch factor की value में एक से जाधा कर रहा हूं इसका मतलब क्या हुआ कि winding pitch इसका पॉल पिच इस जगे से अगर अपन इसको solve करेंगे तो इसको इधर की तरफ आप लेके जाओ इसको इधर की तरफ लेके जाओगे तो तो क्या होगा और बहुत कुछ हो जाएगा और क्या होगा कि winding pitch ah рез sieже a better than हो जाएगा आपके पास पॉल पिच से आने वाली आक्षा ए बहुत समझ में आना पड़ेगा कि या यह क्या बोलना चाहरा है क्या बोल रहए है बोलो समझ में क्या आ रहा है आपके अना चलो अभी आपके पास क्या यह मान आया है winding pitch is greater than pole pitch अब देखो winding pitch greater than pole pitch का मतलब क्या है कि जो भी pole pitch आया है आपने अपनी winding को उससे उपर भेज़ दिया उधारन के तौर पर माल लो कि आपके पास slot जो है वो slot 24 slot है जो भी slot है और किसी ने आपसे कहा पिया मुझे 24 slot पे 4 pole का formation करके देना है आपको आपने उसकी बास सुनी और यहां से आपके पास क्या है चार pole आपने बनाने है अब आपके पास क्या है जो पर pole बनाओगे आपके उसमें slot का difference निकालना पड़ेगा मतलब slot per pole तो आपका slot प्रती pole value जो आएगा वो क्या आएगा 24 बटा चार मतलब आपके 6 खांचे आएगे ठीक है ठीक हांचे का फर्क दोगे एक pole का formation हो जाएगा ठीक ना अब देखना आपकी winding का अगर बात करें तो winding पहले खांचे में से निकालोगे छे का आपको गेब देना है तो निकलनी कितने में चीए थी साथ में से निकलनी चीए थी अभी देखो साथ में आपकी winding पड़ी हुई है और उदर की तरफ छे का आप गेब दोगे तो अभी winding कहां से निकलनी चीए थी 13 में से निकलनी चीए थी तो अभी आप देखना अगर मालो ऐसा नहीं होता है और मैं यहाँ पर जो winding pitch है ना उसको pole pitch से ज़्यादा कर रहा हूँ by one slot तो आप क्या करते हो long pitch और short pitch winding करते हो तो फिर आपको बताना पड़ता है कि long कितने गए जैसे कि मालो मैं long pitch winding कर रहाू हूँ अग्ले आदमी को confusion हो जायगा क्या long pitch winding कर रहा है बट long कितनी long तो long होती है तो फिर आप उसे बताऊगे के भया मैं long pitch winding कर रहा हूँ by one slot मैं long pitch winding कर रहा हूँ by two slot ठीक वैसे ही जब आप short pitch winding करते हो तो उसको वकायदा clear बताते हो कि आप short pitch winding की जिए by one slot आप short pitch winding कीजिए by two slot और three slot तो आप आईडिया लग जाता है यह एस ऐसे होगी तो यहां पर आपके क्या किया आपने 128 कर दिया क्या लां पिछ winding by one slot अब आप देखो यहां पर वेंडिंग क्या निजी आठ से निकलेगी अब आपके बाद देखो अभी आठ पर है और आठ के बाद अपने इसके साब से कितने में जानी जीदी चौधा पर लेकिन अभी निकालोगे कहां पर आप 15 पर तो यह आपके पास क्यों जाएगी 15 पर आ आ रहे हैं कितने और आप वेंडिंग को का भेज रहे हो आठ पर अभी आप बताओ आपके पास सुरी साथ पर एक सी तो आगे कर रहे हो साथ पर तो साथ बटा जब आप 6 करोगे तो वैल्यू आपके पास एक से जादा आएगी कि नहीं आएगी बस वही जो है वैंडिंग जो आपके पास पीच वैल्यू है वह एक से जादा हो जायगा तो यहां देखो हो यही बात कहरा है कि वैंडिंग पिंच जो है इससे जादा हुड इस usable को हम पदा रही क्या पिढम बोलते हैं कहते हैं बड़ा पॉपुलर कोश्चन है लॉंग पिच वैंडिंग के लिए पिच प्रेक्टर का वैल्यू बताईए रामायन पसंद है रामायन तो पसंद है हम तीन भाई है और मैं राम बनता हूं छोटा वाला आपके पास जो है वो लक्षमन बनता है और से छोटे वाले को हमारी इच्छा रूसार बनाते हम सब्सक्राइब और तीसरा पात्र रामायन का हमारा वही होता था तो बिल्कुल काम आने वाले नोट्स मेंटेन करेंगे हम आप निश्चिंद रहीं और आपको अच्छा लगेगा चंद्रिपाल आपको पका अच्छा लगेगा पूरा का पुरा कोर्स ज्यादा रामायन नहीं बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट बात मेरा मानना देखो क्या है जब मैं आफ लाइन बेचों में अक्सर बताता है रत्मा हूं यह ओनलाइन वाले बच्चे अभी संपर्क में आये हैं आप देखना एक टीचर यह है जिसने आपको क् मात्र आपके पास क्या है दस लाइने ही लिखाई ए मतलब दस लाइने लिखाई और दस लाइनों में से उसके 8 पॉश्चन बैट गए आप बताओ इसमें से बैस्ट टीचर को ने अगर दस लाइन वाला ठीक है लेगन दिक्वत बता है कि आज के एरा में विश्वास नहीं करते लोग बाद थीग है आज के एरा में लोग विश्वास नहीं करते मैं जितना पढ़ा रहा हूं उसी से इतना सेलेक्शन करवाया है मैंने और मुझे पता है कि कुछेगा तो कहां पूछेगा इसे ज्यादा नहीं पूछेगा तेकिन नहीं अभी होड मची हुए ना यार तो इसलिए क्या है कि आपको ज्यादा पढ़ाना पढ़ रहा है वरना आइटे वाला बच्चा आप सोचो ना यार आइटे करता कोन है आइटे के लिए बात बुली जाती है ओल इंडिया रिजक्टेट इसलेक्टेट इस लाइन का मतलब आप समझ लो अपने हिसाब से पता करते हैं तो भग लेखात यार अभी पीछह कर रहा था माड़ बीपल के पेड़ पर चल गया सपेद बॉल के वर कि अब आप लौड है कि भी मरत में तो इसे कोई करता हैं कि एक करता है तुम्हारा चोड़ा तो क्या करो यार इसको करा दो कुछ नहीं साल देड़ साल दो साल की उती है उसके बाद नोगरी लग लुगा जाएगा कहीं ना कहीं अगर गवर्मेंट लग जा तो ठीक नहीं तो प्राइवेट कमपनियों में कहीं भी लगाता ना फिर ब्याव करते हैं मैं अगर 90 परसेंट और 80 परसेंट के बच्चे को पढ़ाऊंगा न तो पक्की बात है वो बच्चे जो है मुझे सर आंखों पर रखेंगे और मुझसे नहीं कहीं सरका पढ़ाया समझ में नहीं आया लेकिन अगर मैं आपको मेरे बैच में भेज़ दूं तो मेरे इसका बच्चा दिसका 48 परसेंट है उसको समझ में नहीं आया तो पता है वो क्या बोलता है इस पास्टर को पढ़ाना निया लुए है कि यह नहीं देखेगा जो है यह वह इस नहीं कर पा रहे हो इसका मतलब वो सीधे सीधे आपकी गलती बताता है कि गुरुजी को पढ़ नहीं आता है कि वह 90 परशन का बच्चा अगर नहीं समझाना तो बता क्या होता है यह टॉपिक टॉप है थोड़ा सा इसको फुटको घर पर जाके पढ़ना पड़ेगा तो कभी भी यह नहीं गेता कि टीचर वह समझाना नहीं आया पड़ाना नहीं पक्की बात है पढ़ने वाला बच्चा मतलब देखो more than 80 परशेंट वाले का आपके आइडियोलोजी के ऐसा है और इस आपके 36 परशेंट से 48 परशेंट की बीच में पास सुने लिए बच्चे की आइडियोलोजी के यह टीजर को दो मिल्मी रिजेट करता है यह ना यह फरक पड़ जाता है तो इस पिच पेक्टर का मान एक से जाधा होगा तो बताईए आपके पास क्या होगा बोले लॉंग पिच वैंडिंग के लिए पिच पेक्टर की वैल्यू क्या होगी बोले एक से जाधा होगी इसके अलावा अगर आपको कथन देखने को मिलता है तो कथन यह मिलेगा लॉंग पि जान रखना है जलो इसका आखरी केस डिस्कस करता हूं मैं आपके साथ में आप तो बस इस क्लास को लाइक शेर करते लिजिए कुमेंट कुछ भी कीजिए बले अगर आपको क्लास आज की पसंद नहीं न तो डिस्लाइक बटन दबा के जाओ आप मैं डिस्लाइक के लिए भी आप बता हो यार आप लोगो जो पूटा में बैठे उन लोगो जुरूत है नहीं अभी मालो मिर पास फोन आया गुजरात से बाउजी फोन करते हैं और बच्चे को पढ़ाना चाहता हूं और मैं यहां कोटा बेजूंगा आपके पास तो मिरी आत्मा नहीं मानी उसको बु यह कोर्स जो है इतना मेंगा कोर्स नहीं को एक लाका कोर्स तो मैं पढ़ानी रहाऊ उसके लिए अगर मालो आप एक डेंल लाका खरचा गरदो कोटा, कोटा बहुत मेंगा शहर है कि आप अगर मालो बच्चे को यहां बहजोगे न तो क colon यहां सब आपका बहुत खर्चा हो जाएगा तो मैं आपको यह सजेस्ट करूँगा कि आप ऑंलाइन पढ़िए यहां मैं पढ़ा रहा हूं मैं बहुत अच्छा पढ़ा रहा हूं मैं खुद भी मेरी क्लासों को देखता हूं और ऐसे स्टुटेंट देखता हूं मुझे पता है कि कहां कहां से ग्लेयर बनती है, कहां से आप weard से बहुत अच्छा उतार सकते हो तोकि मैं हर weard squeeze केFr tort के वीयू को चेक करके आया हो आपको लगता है ना किctho ओला प pronounce बैठा है तो वो जो बोलेगा मुझे समझ में नहीं आएगा मुझे सब समझ में आएगा तो कि मैं वहाँ भी बैठा हूँ और इस बोड को मैंने वहाँ से भी निहा रहा है तो लड़की बैठी हुई है मैं यहाँ भी बैठा हूँ और इस बोड को मैंने वहाँ यहाँ से भी निहा रहा है पहले तो इस बोर्ड को भरा है पूरा लिखा है और फिर बाद में वो उतारने वाली मुद्रा में नहीं क्या और आदे बच्चे घूम कर आ जाए कुछ बच्चे वोश्रूम में बेठा हुआ है तो आपके क्या है अगर यहां निगरानी ना हो तो आप अपने बच्चे पर थोड़ी निगरानी रहो ऑनलाइन क्लास के दुरान और अगर फिर भी इसको कुछ डाउट होते तो लोकल कोई भी ट्यूटर जो वहां पर बढ़िया रेटिंग लेके बैठा हुआ हो उससे आप पढ़वा लो तो यहां मेरा गाइडेंस भी चलेगा इसके लावा लोकल जो ट्यूटर है वो भी पढ़ाएगा तो आप उससे पढ़वा लोगे आप सुचो यार कहा गुजरा आप जो है ना ओनलाइन ही पढ़े तो जो दूर है वो औलाइन पढ़ें तो मेरे आसपास हैं जो आ सकते हैं या पर वह ऑफलान बेच में आ लेकिन बस सलेक्शन ले ले और एक मैसेज़ कर दें कि साब सलेक्शन हो गया है मेरा आपकी क्रास में बैटके पढ़ने से और क्या है कि यदि Pitch Factor का मान एक से कम हो तो क्या होगा है यदि Kp is less than 1 हो तो यदि Pitch Factor की value एक से कम हो तो क्या होगा तो अभी देखो यहां पर Pitch Factor की value जो है मैं एक से कम कर रहा हूँ तो आप देखो winding Pitch यह आपके पास winding Pitch बटा पोल Pitch अब देखो winding Pitch और पोल Pitch का value एक से कम है कि आप कहना चाहिए तो अगर ऐसा है तो वापस इसको इससे गुणा करो तो जैसे ही आप इसको इससे गुणा करोगे आपको फिर देखना क्या देखने को मिलने वाला है आपको देखने को मिलने वाला है कि इसको इससे गुणा करते से ही यह मान छोटा होता है पोले का इस वेंडिंग को हम क्या बोलेंग धे शौट पिछ वेंडिंग को यह रहे मैं आपको पहला point दूँगा, इस winding को short pitch winding कहते हैं, मतलब way winding, जिसमे winding cold pitch से पहले आपके क्या है, rest कर जाती है, उसे हम क्या बोलेंगे, short pitch winding कहते हैं, इसे short pitch winding कहते हैं, इसे short pitch winding कहते हैं, पहला point clear हो गया, कि बैसे के लिए है क्या short pitch winding, अच्छा, दूसरा point आप देखो जड़ा, कि short pitch winding का इस्तमाल ही हम ज्यादा करते हैं, हम क्या करते हैं, short pitch winding का उपयोग ज्यादा करते हैं, तो रहे है, short pitch winding का प्रियोग, अधिक किया जाता है, अधिक क्या जाता है, मैं जनरली बात कर रहा हूँ, मतलब आप यह नहीं बोलोगे कि आप short pitch winding का उपयोग किया जता है, इस पर requirement हम full pitch भी लगाने वाले हैं, हम long pitch पर भी जाने वाले हैं, आप numerical देखोगे तो full pitch और long pitch दोनों के available हैं, लेकिन हाँ, इनके respect में short pitch winding का कि short pitch winding में हमें copper की बचत होती हैं, और कुछ electrical advantages भी होते हैं, अब देखो चूकि यहां मैं factor पढ़ा रहा हूँ, तो electrical advantages पर बात नहीं करूँगा, अभी आपने किसी प्रकार की कोई machine मेरे साथ discuss नहीं करी है, तो अभी अगर मालो मैं उस pitch को एक आगे भेजूँगा, और फिर मैं आपसे कहता हूँ, कि यार ये value भी इसका फाइदा हो जाएगा, इसका फाइदा हो जाएगा, आपको कोई फाइदा समझ में नहीं आने वाला, अभी आपको मोटा-मोटा एक फाइदा समझ में आएगा, कि यार एक slot आगे करने से conductor बच जाएगा, और हो सकता है कि कोई लड़का ये भी कहते, ओ, एक खाच आगे बेजने से कौन सा तार बचा लोगे आप, एक खाच आगे करने से कोई तार बचेगा, क्या बचेगा तार, ये भी सोच सकता है, तो इसका मतलब वो गलत नहीं सोच रहा, तकि मुझे भी तो ऐसा लग रहा है, एक बात आओ, ये slot बिल्कुल पास-पास, एक बात आओ, ये उंगलिया हैं, मैं यहाँ से धागा लपेट कर यहाँ लपेट हूँ, और यहाँ से धागा लपेट कर यहाँ लपेट हूँ, कितना धागा बच जाएगा, कितना बच जाएगा, ज्यादा तो नहीं बच रहा है, तो ऐसा सोच सकते लेकिन फिर भी यह कह रहा है कि copper की बचत होती है तो कुछ ना कुछ बात तो होगी बस वो क्या बात है वो अपन समझने ही कोशिश करेंगे एक बात तो समझ लेना कि short pitch winding का प्रियोग प्राय अधिक किया जाता है विदि winding pitch का value कम हो पोल पिस है तो इसको हम क्या कहते है short pitch winding कहते है और इसमें copper की बचत होती है इसमें क्या होती है इसमें copper की बचत होती है तो short pitch winding short pitch winding में copper copper की बचत होती है बचत होती है तो short pitch winding में जो है वो copper जो है वो बच जाता है अब एक बात समझना suppose मालो एक winding की गुच्छी में ने बनाई तो क्या उस एक winding की गुच्छी में किवाल एक ही turn होंगे एक turn नहीं होंगे पाल लो उसमें 500 turn है तो आप बताओ एक slot आगे करने से उन 500 turn के respect में फरक कितना पड़ा पत नहीं समझो सबोज मालो एक turn पर आपको 1 cm का ही फरक पड़ा एक turn के respect में आपको 1 cm का फरक पड़ा एक cm वास्तों में बहुत छोटा है आप जो सोच रहे हो ना वो बिल्कुल सही सोच रहे हो किसा क्या हो जाएगा एक cm बचा के लेकिन एक बात आओ अगर आप जो है एक आपके पास coil को तयार करने में टोटल number of turn कितने ले रहे हो आप 500 turn ले रहे हो पांसो पांसो आपने आपके नहीं बचा पर ऐसी अगर माल लो आपने आठ कोईले भी बना रखी है यह इंटू आठ कर लो हो गया आठ पंजे चालिस हो गया यह यहां रोख लो इस तो यह आपके पास क्या है अब आप सोच लोग कितना तार बचा लिया आपने तार बचा गी नहीं बचा तो इसका मतलब आप गलफ सोच रहे थे एक स्लोट आगे करने से क्या हो जाएगा भाई साब बहुत फरक प आगे करने से बहुत फरक पढ़ने वाला होगा तो यहां पर शॉर्ट पिच्वंडिंग में कॉपर की बच्षत होती है और साथ में मैं एक पॉइंट और मिले दूंगा कि आपको क्या है शॉर्ट पिच्च करने से बैसिकली होता क्या है अभी आप देखना मैंने आपको न इसको एक स्लॉट करूँ तो क्या मिलेगा अच्छा बताओ, अगर मैं इसको एक slot कम करू तो क्या मिलेगा, तेबिस, अच्छा इसको अगर मैं एक slot कम करू तो क्या मिलेगा, आपको कोई खास बात नजर नहीं आरी इन सारे अंकों में, एक कम करते से ही आपको जो number मिले वो prime number मिले, तो number of slots आपको prime देखने को मिल रही है साथ में एक आपके पास क्या है blank slot मिला है जिसमें हम dummy rest करवा सकते हैं dummy समझते हो न, dummy क्या होती है dummy winding, cursory winding, dead coil जो electrically isolated होती है लेकिन फिर भी बहुत अच्छा perform करती है तो ये सब जो हैं हमें electrical advantages देंगे तो short pitch winding का इस्तिमाल हम केवल और केवल copper बचाने के लिए नहीं कर रहे हैं इससे हमें electrical advantages भी होंगे इससे हम आपके क्या है तो आपके वैदुतिक फायदे भी होंगे electrical advantage मिलते हैं इसके यहां मैं सिर्फ इतना सा शब्द दिखाऊंगा कि इसके electrical advantages मिलते हैं और जब जब मैं वो advantages पढ़ाऊंगा तब तब आपको बताऊंगा कि देखो यार यह dummy coil यहां पे काम आ रही है और यह dummy coil हम वहां से लाए थे उस जगे पे जब हमने short किया था तो वो क्यों किया था इसनिए किया तो इसके इसके electrical electrical advantage इसके electrical advantage भी प्राप्त होते हैं तो यह electrical advantage क्या होते हैं इस पर समय समय पर मैं आपको बताता रहूँगा कि यार यह देखो मैं electrical advantage हो गया तो यह machine discuss करेंगे उतारो फटाफट फिर आगे गलास में बात करेंगे